पूरे विश्व के लिए 21 जून अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है और ये सर्वस्वीकृत हो चुका है और लोग महीनों पहले तैयारियाँ शुरू कर देते हैं। इन दिनों खबर मिल रही है सारी दुनिया में 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाने की भरसक तैयारियाँ चल रही है। Yoga फॉर यूनिटी और हार्मोनियस सोसाइटी का यह वह संदेश है जो विश्व ने पिछले कुछ वर्षों से बारबार अनुभव किया है। संस्कृत के महान कवि भर्तृहरि ने सदियों पहले अपने शतकत्रयम में लिखा था, धैर्यं यस्य पिता क्षमा च जननी शांतिश्चिरं गेहिनी सत्यं सुनुरयं दया च भगिनी भ्राता मनः संयमः शय्या भूमितलं दिशोऽपि वसनं ज्ञानामृतं भोजनं हेते यस्य कुटुम्बिनो वद सखे कस्मात् भयं योगिनः। सदियों पहले कही गई ये बात का सीधासीधा मतलब है कि नियमित योगाभ्यास करने पर कुछ अच्छे गुण सगे संबंधियों और मित्रों की तरह हो जाते हैं। योग करने से साहस पैदा होता है, जो सदा ही पिता की तरह हमारी रक्षा करता है। क्षमा का भाव उत्पन्न होता है, जैसा माँ का अपने बच्चों के लिए होता है, और मानसिक शांति हमारी स्थायी मित्र बन जाती है। भर्तृहरि ने कहा है कि नियमित योग करने से सत्य हमारी संतान, दया हमारी बहन, आत्मसंयम हमारा भाई, स्वयं धरती हमारा बिस्तर और ज्ञान हमारी भूख मिटाने वाला बन जाता है। जब इतने सारे गुण किसी के साथी बन जाएं तो योगी सभी प्रकार के भय पर विजय प्राप्त कर लेता है।